हेलो फ्रेंड मैसेल निखिल एंड टूड़ आइंग तो डिसकुस दा पेपर ओफ डिया लेडी फूर फाइनल लियर आज हम लोग डिया लेड सेकेंड डियर की प्रिवियस एर कॉस्चन को देखेंगे कि कैसे कॉस्चन एक्जाम में आते हैं और बेसकली किस पैटर्ण पर कुस्चन कितने आते हैं वह सारी चीज पर जर्चा की जाएगी तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं इससे पहले आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज सब्सक्राइब कर लें ताकि ऐसे इंफॉर्मेशन आपको मिलती रही तो चलिए हम वीडियो को इस्टार्ट करते हैं देखिए जो एसवन का पेपर हमारे पास है देखें की को शेंस आती है जिसमें आपको थाटी मांस इंटरर्नल जोकी कॉलेज से मिलेंगे और सेवंटी मां की कोश्चन्य जाती है तो देखते किस तरीके सब्सक्राइब अपने आप वर्ट में User दे, आगे बड़ते हैं, देखिए, दो सक्षर्ण में Question है, सक्षर्ण A और Section B, और Six Questions रहेंगे, सक्षर्ण A में जिसमें 5 Marks के Question है कि यहाने की Section A में जो है वो Six Questions और 5 Marks देट मिन्स Thirty Marks आपके Section छोगे हैं और बाकि 40 खोगे है आपको से जिसमें से आपको फाइब कोस्षें रहें गे और फायब में से फॉर केसे एंसर देनी दिखन डीक्षाइं से रफप को चार सिंख discussion कि एंसर दिया नहीं कि वंहें होगार शाया से चलिए देखते सब्सक्राइब जितने भी कोशन होंगे वो सारे में और करके रहेंगे आप दो में सी किसी एक को लिख सकते हैं ठीक है तो समावशी करन inclusive education that means एक ही छत के नीचे समान छत के नीचे एक हर तरीके के बच्चे को सिछा देना that means अगर कोई विकलांग है अपाहिज है फिर जिस तरीके सिछात रहें कोई मंद बुद्धी है कोई बहुत creative mind वाला student है वो सभी को एक ही छत के नीचे बैठ के सिछा देना that is inclusive education that means समावशी क करन ठीक है तो इस तरीके से question आते हैं देखिए और कैसे question है भारती सच्चिक बिवस्ता पर वैश्वी करन का क्या प्रभावपरा है जो globalization हुआ है जो हम लोग world एक दूसरे से connected है इस पर education पर कैसा प्रभावपर रहा है यह सब देखिए सिच्छा के मौलिक अधिकारों के उ education में जो innovation आया है जैसे कि online education का स्कल ट्रेंड काफी चल गया है तो यह सब के बारे में आपको लिखना है बहुत basic basic सा question रहता है और हमारे चैनल पर बहुत सारे टॉपिक की वीडियो भी है आप लोग देख सकते हैं जो कि मिल जागी इस वीडियो की डिस्क्रिशन लिंक में question किस तरीके से आते हैं यह देखिए question no.7 question no.8 question no.9 question no.10 question no.11 देखिए हर जो last question रहेंगे उसमें आपके short notes ही आएंगे जिसमें 4 में से 2 को लिखना है ठीक है यह हमारा s1 का question था यह हमारा s2 का question है देखिए यह भी जो s1 और s2 है वह 100 marks की है जिसमें 70 marks की exam होंगे और 30 marks college से मिलेंगे आप लोगो internal देखिए instruction सेम ही है s1 s2 के लिए देखिए question किस तरीके से आते हैं exam में आप लोगे सामने संगयानत्तक विकास की जनकारी दोस्तों संगयानत्तक विकास की हमारी जो lecture है वो मैंने cover up किया हुआ है आप जा के playlist में देख सकते हैं बच्चों में या फिर बच्चों में संचार के माध्यां का युगदान मास मीडिया के वार में आपको लिखना है नेक्ष देखिए classical conditioning theory यह देखिए अनुकिरिया अनुमंदन सिंदान पैवलफ के द्वारा ये भी मेरी वीडियो में बनी है playlist में आप यह जाके देख सकते हैं काफी important है ठीक है ब्रुनर की model सिधान्त भी मैंने कराया है क्या सीखना और समाजिक पड़िए से एक दूसरे समंदित है आप अपने विचार में ल लेर्निंग इसका folding भाइगोस्की कहा है अब ब्रुनर मॉडल मैं कराऊंगा दिखे सेक्सन भी में दिखे बुद्धी से मैंने बहुत अच्छे से बता हूँ प्याजे के संगया अत्मक विकास के पर भी मेरी वीडियो हैं बुद्धी के बारे में मैंने बहुत अच्छे से किया हूँ बाल भी का से जटिल प्रक्रिया है झाय है किस तरीका से खुसचना ते एक्जाम में अलबट बंडूरा का मैं कराऊंगा आप लोग को छुछी इस तरीकेविए को एंसर देने हैं एक्जानमे वो भी मैं कराऊंगा बाइ में कर आप swallow स्था नत्मक्त विकास याप वहर तरफ दिखेगा बुद्धी के परकार मैंने कराया हूँ ठीक है कि चलिए दिखिए हमारे पस एस्ट्री का एक्जाम जो है वह नहीं होता है वह आपके कॉलेज में ही पूरा इंटर्नल ही होगा ठीक है एस 4 में दिख्यें 35 मांक्स का आपका EXTनल मांक्स का इंटर्नल होता है 15 मांक्स कॉलेज से आप लोग को मिलेंगी दिखिए किस तरीके से कोशें आते हैं स्थरी के देखते हैं देखिए आत्मिस्वास को कैसे बढ़ा जाता है इसमें आपको आपके अखुत के वाड़े में ही लिखना है यह बहुत आसान सा एक विस्षय है देखिए आप लोग जितने भी डियलेट पर स्विच्चू है उनको मैं यह करना चाहूं कि दो पेपर S1 और S2 वो थोड़ा से आपको पढ़ने के लिए हैं लेकिन बाकी सब बहुत ही आसान है बहुत इसी है कि आप एक बार भी बढ़के उसका एंसर दे सकते हो देखो आत्मिस्वास से क्या समझते हो वाट द्यूंस्ट क्या होता है कॉन्फिडेंस और मोटिवेशन के वारे में आप डिफ्रेंस करना है देखे एक अच्छे सिच्छा के क्या क्या गुन हो सकते हैं स्वेक इधार ना क्या है बहुत इसी है आपको सॉट नोट लिखने है कि चलते हैं अपने अगले विषय पर एसफाइब में देखिए योग है योग के बारे में क्या है बहुत असा टॉपिक है चालिस मांक्स का है 60 मांक्स का आपका इंटर्नल होगा कि देखिए किस तरीके से क्वेश्चन योग क्या आते हैं कि देखिए किस तरीके से क्वेश्चन हेल्थ कार्ड हमारे स्कुल में कैसे यूज होते हैं आउट डॉर इंडॉर गेम के वारे में देना है बहुत आसान फ्रेंट दोस्तों बहुत आसान सा टॉपिक हैं बहुत आसान सा है बहुत असान देखिए कि नहीं दो परसंचिप टिक टिप नहीं देनी है कि एसिक्स पेड़ागों की इंग्लिस प्रैमडी लेवल और हां खासकर इंग्लिस में जितने भी बच्चों को अगर कोई कठनाई होगी तो कमेंट जरू कड़े मैं इंग्लिस के भी सुसन होंगा देखे किस तरीकासों कोश्चन आते हैं कि मैं खुदंग इंग्लिस कहीं लुगगे एक ये कोशचन में लूँगा आप Martine कर अगर जिनने भी इंग्लिश में कोई प्रावलाम हो तो प्लीस कमेंट ओन दिस वीडियो कि देखिए हम पोश्टर रहा थे दम करेंट सा क्वेश्चन है ओ आइब दीयो द्विय में फंक्सिनल ग्रामर दो टाइक की ग्रामर होता है more फॉर्म ग्राम क्मेंड harmful डिड्यच提 अप्रोच्रि ना टशक्रोच क्या होता है कोशंस बहुत इंपर्टेंट है मैं सारा कराोंगा देखें सेक्षेंट बी में किस तरीके से कुछ्छन आ देखें एप्लिकेशन लिखना है बहुत आसान कुछ्छन है राइट सोट नौट्स औन एन टू अफ फॉलिंग कॉम्निकेटिव अप्लिकेटिव कॉम्निकेटिव कॉम्प्लिटेंस लर्निंग इंडिकेटर फॉर सब्सक्राइब करें देखें थर्टीफाइब मांक्स का पेपर है बहुत असान है दोस्तों देखें देखें गिव यूर ऑपिनियर ऑन इस्टेट्मेंट लर्निंग फ्रॉम स्टेक इस दूसपुल गलती से सिखना उप योगी होता है अपनी राय दे यह तो आप खुछ से कि प्रकृति के चर्चा करें बच्चे स्कूल से पहले क्या क्या सीखते हैं मैथेमेटिक्स के संदर में आपको बताना है कितना असान सब टॉपिक है देखो गनित की प्रकृति का संचित भी नहीं करें नेचर अप मैठेमेटिक्स का वारे में हमें बताने है कि मैठेमेटि यह सब आपको लिखना है लेकिन फिर भी आपको जो भी गन्फीजन होंगे आप लोग कमेंट कर सकते हैं और हां यह पीडिएफ जिनको चाहिए वह इस वीडियो में कमेंट कर सकते हैं मैं उन्हें पीडिएफ दे दूगा कि Listen to the Project mathematics mathematics मीं project कैसे यू lançता है उसके वारे मां आप लोगको लिखना है स्जिपर दृफ्री बच्चों को जू सिमें इसको कि जखाएं खाये बैठ जागा तो हम लोग इसको करके दिखाएंगे कि घुइज यूजफ अल्फाबेट्स उके बाद इमने पॉलीगॉन पॉलीगॉन क्या होता है बहुत सारा जिसमें भूजा होता है वह पॉलीगॉन होता है देखो बहुत असान सा कोशन है अनुपात से क्या समझते है दैनिक जीवन में इसका क्या महत्व है देखे दैनिक जीवन में इसका बहुत सारा महत्व है कि किसी भी दो चीज़ की वारे में हम लोग क्या निकालते है अनुपात निकालते है इसका देखे मानने हमारे पास एक दवा है थिका है दवा को जिम लोग दवा करते कि आधा खा़े तो यह भी तो ढो दो घर में हमारे चोटे भाई बहान अगर आईस्क्रीम आता है तो कहते हैं आधा अधा करो ऊजर में इसको आधा-धा करो देट बाट रहें तो यह सब द्यानिक्त जीवन इसके अप्लिकेशन है बस इसको व्यों लोग लिखना है विन आत्मक संख्या की संख्या अब दार्न मतलब गनीत में रचनावाद यानि कि गनीत करके आप कैसे सिखाएंगे कि आप टूल्स देंगे बच्चों को नोन चीज देंगे आप उसको कॉंक्रीट चीज देंगे उसको चड़ने के लिए देने जीवन में भिन का उप्यों गिता बहुत इसी है दवा को हम लोग आधा खाते एक बटा दो हो गया मम्मी कहती है आधा ग्लास पानी ला दो तो एक बटा दो ग्लास पानी ला दिया तो कि ऐसा हमारा यूज है तो इसको हम लोग explain करते चल जाना है कोई इस नहीं बहुत आसान कोशने बिल्कुल अपनी लेंग्रज में एंसार लिखना है नेक्ष्ट हमारा essay में देखते हैं किस तरीके से समस्य आती है बच्चे जो लिखते हैं कभी इधर से उखमा देते हैं तो अपने सब्दों में लिखते हैं तो बात चीट होता है किसमें पढ़ने वाले में और लिखने वाले हैं जब हम लोग किताब को पढ़ते हैं तो किताब और हमारे हमसे बात चीट होती है इसको explain करना है सीखने की योजना की उपयोगिता पर अपना महत्म दे मतलब जब लर्निंग प्लान बनाते हैं जब कोई भी टीचर जब क्लास में जाते हैं तो वह लर्निंग प्लान बनाते हैं कि आज क्या पढ़ाना है कितना पढ़ाना है कितने घंटे में इसको खतम करना है तो यह लर् ठिर्वस खतम होती है बच्चों को समुझने में अच्छा होता है ये सबस्पापको लिखना है पतना और क्या आनतर है फिरसे असान सा कोशन मैं बश्चन मैं बता दूँ कि तृत बाचन आज दरु थे हैं वेघते लुटे हैं सुस्चित वेचन होते हैं तो दो टिपना लिखने विभारवादी के अच्छा सिच्छन विभारवादी क्या होता है लर्निंग प्लान देखो फिर से आ गया सिखने क्यों ना ठीक है कि देखो पाठ करम में गनित का महत्व यह सेकेंडरी लेवल में इसकी जो लेवल होगी वह क्लास से एट की बीच में होगी तो इंपोर्टेंस आप मैटेमेटिक्स इंदस्स लेवस होगी लिए उच्छ प्रात्मिक सिच्छन में पाठ पुस्तक के अधिकम समागरी के रूप में किस प्रकार उप्योगी करेंगे अब दोकर परती सत्ता से क्या समझते हैं परसेंटे से क्या समझते हैं आप और हम विज गनित क्यों सीखते हैं यह सब कोशन है अनुपात और समानुपात में क्या भदार ना है कि क्या ता इसली आगे परते हैं तीन टाइब के ट्रेंगल होते हैं इस एक्विलाटर रहे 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 डिये लेट सेकंड डियर की साड़ी डिटेल्स तो बताइए वीडियो कैसा लगा चैनल को लाइक किजिए सब्सक्राइब किसे थैंक यू और हाँ जिने ये पीडियो चाहिए वह प्लिस कमेंट कर सकते हैं थैंक यू